पूरा का पूरा तो यहां मैंने 22 इंच का कपड़ा लंबाई में लिए इंच का वेलबेट के टुकड़े है जो की मेरे पास बहुत सारे बढ़े थे बहुत सारे कलर्स में भी थे लेकिन मैंने यहां दोई इकलर का यूज किया है तो वेलबेट का कपड़ा का घूमजाता यहां तो आपको क्या करना इसको इस तरिकी से स्टेच करके उपसे टॉप स अगर आपके पास velvet कर नहीं है तो आप कोई भी कपड़ा, cotton या फिर जोज़एट कोई भी यूज़ कर सकते हैं, printed भी, plain भी, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं और इस तरीके से एक लाइन में 5 लगेंगे, तो मैं बही पता रही थी कि दोनों लाइन में 5-5 एड करने आपको दिखा ब्रमक डिखा जीwn कि हमें करना क्या है, तो जो नीचे वाला फाб्रिक मैंने लिया है वो फाब्रिक जो था वो थोड़ा है इक बराबर का, क्यूकि एक बराबर होगा तब ही Еच्छा बनेगा, हमारा मैट, मैं छोटे साईज में आप को बना के दिखा रही हूं मतल हिसाब से रखषकते हूँ मैंने इसलिए इसको एक आईडिया देने के लिए आपको इस साइज का बताया है यह डोर्मेट जिना ही होगा जितना नॉर्मली मार्किट में डोर्मेट मिलते हैं उत्ता साइज का लेकिन इसके अंदर कलर काफी अच्छे लगाए हैं मैंने तो तो आप लोगों को देखने को आगे बहुत सारे आइडियाज मेलेंगे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे बैल नॉटिफिकेशन को आल पे कर लीजे तो चलिए अभी मैंने क्या किया है सीधे वाले हिस्से को दोनों कपड़े के सीधे हिस्से को अंदर की तरफ करके उल्ट हिस्सा बाहर की तरफ करके इस तरीक से स्टिच कर दिया तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैंने कपड़ा लिया था वेल्वेट वाला कप्ते उस कपड़े से लीजे वाले कपड़े से जादा था तो मैंने यहां आधा-धा हिंच का मार्जिन लेकिए चारो तरफ से इसको से ला हो तो देखिए मैंने इसको दो तरफ से जॉइंट कर लिया है आपकी अगर कपड़ा नॉर्मल कपड़ा होगा कॉटन बगार तो आपका बहुत असानी से हो जाएगा यह थोड़ा वेल्वेट है और यह जितना खीचो उतना खीच जाता है स्टिचिबल कपड़ा है तो इस पल्लेवे से लाइक है मतलब मालो की पाच इंच की जो चोड़ाई थी उतना एरिया मैंने छोड़ दिया अब मैं एक्स्ट्रा कपड़ा थोड़ा बहुता काट दूंगी और बाकी कॉर्नर पे इस तरीके से कट लगा दूंगी क्योंकि इससे ना कॉर्नर आपके जो बहर की क्योंकि वो अच्छे से फिनिशिंग से बाहर आ जाएंगी अब आप देखिए जो मैंने पाच इंच का एरिया छोड़ा था ना कि मतलब सीधा करने के लिए हाथ चला जाए उतना मैंने छोड़ा था तो आप उता तीन इंच भी छोड़ सकते हो और पाच इंच भी छोड़ कोई पाइपिंग की ज़रत नहीं पड़ेगी कोई इसमे एक्स्टा कपड़ा एड़ करने की ज़रत नहीं पड़ेगी और यह देखिए आप कितना शाइनिंग वाला कपड़ा होता है वेलवेट का तो यह जब जमीन पर आप बिछाओगे या फिर आप कहीं पर भी इसको करें तो उसमें भी काफी अच्छर से बनके आएगा तो देखिए मैंने पूरा टॉप सेच कर दिया आप लोग देख सकते हूं कि कितना अच्छा बना है इसका लुक कितना अच्छा रहा है और मैं आप लोगों से एक बात और शेयर करने वाली हूं कि दिव्याखना ऑफिशि चैनल पर जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो और आप जब तक ये वीडियो देखो कि तब तक आज ही या कल एक वीडियो उस पर आज आएगा तो वो चैनल भी मेरा ही है तो आप लोग जाहो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो वहां पर आप सूर से रिलेटीड कुर जो बनाया है फ्लोर मेट तो आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हो कि कितने अच्छे से आई है और आप एक छूटा सा कमेंट करके जरूर बताएगा और चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करता क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हो और अगर आप सब्सक्राइब कर लोगे बैल नॉटिफिकेशन कॉल पर कर लोगे तो आप भी इसी तरीके के बचे कुछे कतरन से क्या-क्या जुगाड हम कर सकते हैं अपनी लाइफ को आसान बना सकते हैं अपने घर के बहुत सारे कामों को बिना पैसे खर्च किये यूज कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई टीक एर